नमस्कार फ्रेंड्स, मैं देवराज आर्य आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने channel English with Devraj Arya में। जैसा कि आपको पता है, हम हमारे चैनल के माध्यम से क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की इंग्लिश को सॉल्व करवा रहे हैं और इसी क्रम में आज का हमारा जो वीडियो है वो है revision test class 10th, subject है इंग्लिश, यानी इंग्लिश का जो पेपर है कक्षा दसवीं का, उसका जो Revision Test है, जैसे हम हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी कह सकते हैं, उसको आज हम सॉल्व करेंगे। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। क्वेश्चन फर्स्ट, क्वेश्चन फर्स्ट में है read the passage carefully and answer the questions given follow it. आपको क्या करना है, ये पैसेज को पढ़ना है और कुछ क्वेश्चन दिए हैं नीचे, उन क्वेश्चन के आंसर से आपको करना है। ठीक है, तो हम डायरेक्ट आंसर करेंगे, है ना। इसको आप अच्छे से पढ़िए, आंसर से देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है ये वाला, a student without discipline is compare to a. एक विद्यार्थी बिना अनुशासन के उसकी तुलना किससे की जा सकती है? तो हमने इस पैसेज में पढ़ा है कि बिना डिसिप्लिन का विद्यार्थी बिना पतवार की नाव की तरह होता है, तो रडरलेस शिप, ठीक है, यानी बिना पतवार का जहाज़ जिसमें कोई दिशा नियंत्रण जो है सूचक कुछ भी ऐसा साधन नहीं होता है, बिना दिशा से वह किसी भी दिशा में जा सकता है। उसी प्रकार बिना जो है डिसिप्लिन का विद्यार्थी कहीं भी जा सकता है, उसका कोई फ्यूचर डिसाइड नहीं होता है। क्वेश्चन सेकंड है बी वाला, who are the leaders of tomorrow. तो पैसेज में हमने पढ़ा है कि कल के नेता कौन है, तो स्टूडेंट्स, इसका आंसर आएगा। सी वाला है who is an ideal student, एक आदर्श विद्यार्थी कौन होता है, तो हमने इस पैसेज के माध्यम से पढ़ा है, यहाँ से हम देखेंगे इसका, an ideal student is intelligent and simple. एक आदर्श विद्यार्थी इंटेलिजेंट भी होता है और साथ में सिंपल भी होता है। क्वेश्चन डी है according to Gandhi ji what qualities should an ideal student have. Gandhi ji के अनुसार एक आदर्श विद्यार्थी में कौन से गुण होने चाहिए, तो यहाँ से इसका आंसर है according to Gandhi ji intelligent student should have the quality of simple living and high thinking. ठीक है, एक गांधी जी के अनुसार एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट में कौन-कौन से गुण होने चाहिए, एक तो सादा जीवन होना चाहिए उसका और उच्च विचार उसके होने चाहिए। ई वाला क्वेश्चन देखते हैं, what does Swami Vivekananda say about man and woman. Swami Vivekananda ji ने मैन और वुमेन के बारे में क्या कहा है, तो स्वामी विवेकानंद जी ने कहा है, यहाँ से हम इसको स्टार्ट करते हैं, according to Swami Vivekananda What our country now wants are man and woman with muscles of iron, nerves of steel. यानी हमारे देश को वैसे युवा युवतियों की आवश्यकता है जिनके इस्पात के मसल्स होने चाहिए और इस्पात की नर्व्स होनी चाहिए। ठीक है, ये क्वेश्चन हो गए हमारे। तो पैसेज फर्स्ट हमने क्लियर कर लिया। पैसेज सेकंड हम देखते हैं। मेन आर जनरली सेल्फिश, यानी जो है स्वार्थपन के बारे में पैसेज सेकंड है, तो इसके हम डायरेक्ट आंसर देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस. आपको क्या करना है, सेंटेंस को कंप्लीट करना है। किसमें से देख के, पैसेज में से। एक फॉल्स फ्रेंड कैसा होता है, यानी एक झूठा जो दोस्त होता है वह कैसा होता है, तो इसका आंसर यहाँ से हमें आ जाएगा, a false friend leaves us, एक झूठा दोस्त हमें छोड़ देता है। इसी में बी है ए ट्रू फ्रेंड, एक सच्चा मित्र क्या करता है, तो एक ट्रू फ्रेंड क्या करता है, a good friend remains with us, हमारे साथ ही रहता है। सेकंड क्वेश्चन है, we know the true characters of our friends, हम हमारे दोस्त के ट्रू कैरेक्टर को यानी सच्चे चरित्र को कब देख सकते हैं, जब हम मुसीबत में होते हैं। तो क्या आएगा इसका, सी वाला है, when we are in trouble, जब हम मुसीबत में रहेंगे तभी हमें सच्चे दोस्त की परख होगी। थर्ड क्वेश्चन है इसका, when do we not know the true character of our friends, हम अपने जो ट्रू कैरेक्टर, अपने फ्रेंड के ट्रू कैरेक्टर को कब नहीं देख सकते हैं, कब नहीं देख पाते हैं। तो इस पैसेज में लिखा है कि जब हम बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होते हैं और रिच होते हैं, यहाँ लिखा है ना यहाँ पे कि when we are happy and rich we can not know the character of our friends, जब हम बहुत ज़्यादा खुश या अमीर होते हैं तब हम हमारे मित्र के सच्चे चरित्र को देख नहीं पाते हैं। चलिए अगला है question four, give opposite of rich happy. आपको रिच और हैप्पी का अपोजिट लिखना है, तो रिच का अपोजिट होता है पुअर, हैप्पी का अपोजिट होता है अनहैप्पी। फिफ्थ क्वेश्चन है, who will be our true friends, हमारा सच्चा मित्र कौन होगा। तो सच्चा मित्र वहाँ होगा, सबसे लास्ट की लाइन में लिखा है कि helps us through thick and thin, he shares our troubles, वहाँ जो हमारी ट्रबल्स को शेयर करता है, हमारी मुसीबतों को शेयर करता है, वही सच्चा मित्र होता है। ठीक है, आया समझ में? तो पैसेज सेकंड भी हमने देख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अगला है क्वेश्चन हमारा पैसेज थर्ड है। तो पैसेज थर्ड है, इसमें हमें देखना है, read the following passage carefully and do as instructed in A and B below the passage. आपको क्या करना है, इंस्ट्रक्शन को, इस पैसेज को पढ़ना है और इंस्ट्रक्शन के आधार पर आपको क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो पैसेज है हमारा नीम के पेड़ के ऊपर से है कि नीम का पेड़ कितना उपयोगी है हमारे लिए, कितना लाभदायक है, है ना। औषधीय पौधा होता है और इसमें कितने तरह के जो है आपको औषधियाँ प्राप्त होती है। और यूएस कंपनी ने भी जो है इसको ग्रांटेड किया है कि किस प्रकार से यह जो है औषधीय पौधा है। तो क्वेश्चन इसमें आया है, ए वाला देख लेते हैं हम। Make notes on the above passage and provide a title also. आपको क्या करना है, पैसेज अच्छे से पढ़ना है, इसके नोट्स बनाने हैं। तो नोट मेकिंग का तरीका ये है कि आप इसमें से जो चीज़ें आपको इम्पोर्टेंट लगती, सिलेक्टेड जो चीज़ें होती है उनको एक नोट्स के आधार पर आप अपने डायरी में जैसे बहुत बड़ी बड़ी बातों को छोटे छोटे रूप में लिखते हैं, तो नोट मेकिंग वाला हमारा वीडियो देखिए, उसमें आपको समझ में आ जाएगा नोट मेकिंग कैसे करते हैं। तो आपको पॉइंट टू पॉइंट सिर्फ इसमें से छांट के लिखने हैं। और इसका जो टाइटल है वो टाइटल है कि the tree of नीम या नीम ट्री, इसको भी हम बोल सकते हैं। टाइटल इसका क्या हो जाएगा, नीम ट्री, है ना। और prepare the summary of the above passage, B वाला क्वेश्चन है, तो इसकी समरी लिखना है। तो समरी कैसे लिखेंगे, आपको इस पैसेज के अंदर जो समझ में आता है उसे अपने शब्दों में, है ना, नीम के पेड़ के बारे में अपने सब अपने शब्दों में जो भी आपको समझ में आता है उसको आप समरी बना के लिखिएगा। तो इस प्रकार से इसकी समरी हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन फोर में, write an article on importance of games with the help the verbal input given below. आपको क्या है, कुछ चार वर्बल इनपुट्स दिए हैं, है ना, इनका यूज़ करते हुए क्या करना है, इम्पोर्टेंस ऑफ गेम्स के ऊपर आपको कुछ लिखना है, ठीक है। तो आप इस्तेमाल करेंगे इनको, games necessary part of life, useful body और mind, games teach sportsmanship, discipline, courage, important part of education, ठीक है। इन चीज़ों का यूज़ करते हुए, इनका समावेश करते हुए आपको इम्पोर्टेंस ऑफ गेम्स के ऊपर एक आर्टिकल लिखना है, या फिर इसके अथवा में आप लिख सकते हैं write an essay in 200 words on any one of the following topics, an Indian festival, great Indian leader, wonder of science. तीनों में से एक के ऊपर आपको ऐसे लिखना है, ठीक है। ये आपको डेफिनेटली आता होगा, है ना, आपने ऐसे तैयार किए हुए ऐसे यहाँ पे लिखना है। क्वेश्चन फाइव करते हैं। You are Vivek Singh of class 10th in government high secondary school Ujjain MP. Write an application to your principal requesting him to issue your transfer certificate. आपको क्या करना है, आप विवेक सिंह हैं, कक्षा दसवीं में पढ़ते हैं, government high secondary school Ujjain में पढ़ते हैं। आपको एक एप्लीकेशन लिखनी है अपने प्रिंसिपल को कि आपको टीसी चाहिए, कैरेक्टर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट चाहिए, है ना, क्योंकि आपके पिताजी का ट्रांसफ़र दूसरे शहर में हो गया है, ठीक है। इसके अथवा में है you are Shailesh Sharma of class 10th in government high secondary school Rewa MP. Write an application to your principal asking him to grant four three days leave as you are ill. आपको क्या करना है, इसके अथवा में एक एप्लीकेशन लिखनी है अपने प्रिंसिपल को कि आपको आप बीमार है, इस कारण से आपको तीन दिन का अवकाश चाहिए, ठीक है। तो ये भी एप्लीकेशन आपको डेफिनेटली आती होगी। आगे बढ़ते हैं, आपका क्वेश्चन सिक्स है fill in the blanks choosing correct option any five. आपको क्या करना है, इनमें से पांच, जो है ब्रैकेट से हैं वो भरने हैं और सामने उसमें जो है अल्टरनेट दिए हैं उनका यूज़ करते हुए भरना है। पहला देखते हैं, शी is thinking of, वह सोच रही थी किसके बारे में, बाइंग ए कार, कार खरीदने के बारे में। My father is a retired teacher, है ना, क्या आएगा इसमें, retired teacher. He is honest man, इसमें आएगा एन, है ना, an honest man. He does not have any money left, है ना, उसके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है। May I come in sir, पाँचवीं में क्या आएगा, मे यू आर सिटिंग, है ना, between Sita and Geeta. She taught in this school, तो she has, ठीक है, she has taught in this school. Okay, आपको ग्रामर वाला सेक्शन आया समझ में? यदि ग्रामर वाला सेक्शन में कोई डिफ़िकल्टी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और मेरे पिछले वीडियो देख सकते हैं, इसमें मैंने सम एनी का यूज़ बताया है, है ना, और एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस का भी एक सेंटेंस है इसमें कि यहाँ पर जो है रिटायर्ड क्यों आया, इसमें बाइंग क्यों आया है, बिटवीन क्यों आया है, ये सारी चीज़ें आपको यदि समझना है तो आप ग्रामर वाले पोर्शन में देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन सेवन है आपका। क्वेश्चन सेवन में आपको करना क्या है, क्वेश्चन सेवन में आपको translate the following sentence into English, इनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। जैसे वह पत्र लिखता है, ही राइट्स ए लेटर, आप कैसे हो, how are you. Bhopal Madhya Pradesh की राजधानी है, तो Bhopal is the capital of MP Madhya Pradesh. मेरे विद्यालय में बीस कमरे हैं, there are twenty rooms in my school. सूर्य पूर्व से उदय होता है, the sun rise in the east. क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, मे आई कम इन। वर्षा हो रही है, it is raining. ठीक है, इस प्रकार से आपको ट्रांसलेट करना है। सेक्शन डी में हम चलते हैं। सेक्शन डी में क्या है, आपको क्वेश्चन आंसर से है, जैसे पहले प्रोज और पोइट्री है, तो प्रोज यानी कि जो गद्य खंड है, जैसे उसमें बहुत सारे लेसन ऐसे थे जिस जो गद्य खंड के अंतर्गत आते हैं, जैसे आपका जो आ गया सैल्यूटेशन टू द नेशन में से एक लिया है उसने, read the following extract carefully and answer the question given below it, आपको ये पढ़ना है। ठीक है, सरदार किशन सिंह वाला जो है एक्सट्रैक्ट पढ़ना है, जो कि salutation to the nation lesson three से लिया गया है। उसके बाद में उसके कुछ क्वेश्चन है, उनके आंसर्स देने हैं, जैसे don't budge from here means, यहाँ से बिल्कुल भी मत हिलो, इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका आंसर आएगा डोंट मूव फ्रॉम हियर. ठीक है, from which lesson has the extract been taken, किस लेसन से एक्सट्रैक्ट लिया गया है, तो अभी हमने देखा salutation to the nation. Sardar Kishan Singh was Sardar Bhagat Singh brother, true और फॉल्स। सरदार किशन सिंह सरदार भगत सिंह के भाई थे, सच है या झूठ है? तो आपने यदि लेसन अच्छे से पढ़ा तो आपको पता है कि सरदार किशन सिंह सरदार भगत सिंह के पिता थे, तो ये गलत है, फॉल्स है।
Who was going to take Bhagat Singh से बॉडी, भगत सिंह की बॉडी को यानी उनकी एग्जीक्यूशन हुई थी, फांसी हुई थी, उसके बाद में उनके शरीर को लेने कौन जाते हैं? तो इसका आंसर आएगा सरदार किशन सिंह। ठीक है, फिर क्वेश्चन नाइन है, उसमें भी आपको इसी प्रकार एक्सट्रैक्ट पढ़ना है, उसके आंसर से देने हैं। तो एक्सट्रैक्ट पढ़ने के बाद में हमने लिखा कि the word in the passage similar in the meaning to disable is, इसका आंसर आएगा क्रिपल। आगे बढ़ते हैं, बी वाला क्वेश्चन है, what had caused disability to the boy, लड़के को डिसेबिलिटी किस कारण से हुई थी, यानी कि लड़का जो है वह किस कारण से डिसेबल हुआ था, तो इसका आंसर आएगा ही गॉट बर्नड, है ना। थर्ड वाला है इसमें क्या आएगा इसका आंसर, ही गॉट बर्नड, यानी कि वह जल चुका था। The name of the boy was, लड़के का नाम क्या था, आपने लेसन अच्छे से पढ़ा, आपको पता है क्या नाम था, ग्लेन कनिंघम। ठीक है, डी वाला क्वेश्चन है आपका, how did the mother help the boy to overcome his disability, माँ ने बच्चे को उसकी डिसेबिलिटी को जीतने में किस प्रकार मदद की, तो the mother would massage, daily massage, ठीक है, उसकी माँ जो थी वह उसकी डेली मसाज करती थी और हमेशा उसके साथ रहती थी। क्वेश्चन टेन है, answer any three of the following in thirty words, यानी कुछ मिसप्रिंट हुआ है, एनी थ्री नहीं, आपको क्या है टेन क्वेश्चन है, इसमें ए और बी दोनों में एक एक अथवा क्वेश्चन दिया है, तो दो क्वेश्चन करने हैं। पहला क्वेश्चन है what did three revolutionaries do while going toward the place of execution, तीनों क्रांतिकारी एग्जीक्यूशन पर जाते समय कैसे जा रहे थे, तो कैसे जा रहे थे, they were singing a patriotic song, है ना, एंड राइज्ड स्लोगन इंकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद मुर्दाबाद, इस प्रकार के नारे लगाते हुए जा रहे थे। What was the duty of the little boy, इसके अथवा में क्वेश्चन है, तो the duty of the little boy was to come early in the school and warm the room before his जो है क्लासमेट्स एंड टीचर्स अराइव्ड, यानी क्या काम, काम था, उसकी ड्यूटी क्या थी कि सभी के आने से पहले रूम को, स्कूल की जो बिल्डिंग थी उसको गर्म करना था। क्वेश्चन बी में देख लीजिए, what were the quality that help Mamta become indispensable for the team और who is known as Shaheed Azam, दोनों में से एक करना है। क्वेश्चन इलेवन है, name three patriots who sacrifice their lives for the freedom of motherland, ठीक है, तीनों क्रांतिकारियों के नाम लिखिए जिन्होंने मातृभूमि की रक्षा के लिए प्राण दे दिए। अगला क्वेश्चन इसके अथवा में है, how did the coach support Mamta, coach ने ममता को कैसे सपोर्ट किया। इसके बाद में क्वेश्चन ट्वेल्व आता है, जिस प्रकार हमने जो है गद्य खंड पढ़ा था उसमें एक्सट्रैक्ट आए थे, उसी प्रकार यहाँ पर पद्य खंड यानी कि पोइम में से कुछ लाइनें दी हैं, जैसे in your hearts the birds and sunshine, in your thoughts the brooklets, है ना, ये एक पोइम है, इसमें से उसने एक एक्सट्रैक्ट दिया है। उसके बाद में कुछ क्वेश्चन दिए हैं वो करने अपने को। फर्स्ट क्वेश्चन है, in the hearts of the children there is, बच्चों के हृदय में क्या है? तो सेकंड वाला है the birds and sunshine. B में देखिए in the thought of the poet, कवि के विचारों में क्या है? तो क्या है कवि के विचारों में? In the thought of the poet the wind of autumn, ठीक है, पतझड़ की हवा है, सॉरी ये वाला फर्स्ट वाला है ना। सी वाला देखिए नेम the poem, इस कविता का नाम क्या है? चिल्ड्रन आपको पता है। थर्टीन क्वेश्चन है where do the windows open, खिड़कियाँ कहाँ पे खुलती है? तो windows open in the east, ठीक है। What does darkness stand for in the poem, तो darkness stand for ignorance in the poem. Answer the following, यहाँ पर भी आपको कुछ क्वेश्चन है उनके आंसर्स देने हैं। और क्वेश्चन फिफ्टीन में भी आपको what does light stand for in the poem, light किसके लिए पोइम में ली गई है? तो light stand for knowledge in the poem. Question sixteen है, जो चार क्वेश्चन है आपकी वर्कबुक में से लिए गए हैं, यानी दस नंबर के क्वेश्चन आपकी वर्कबुक से पूछे गए हैं। तो आप वर्कबुक वाला पोर्शन भी हमारा ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये पूरा जो क्वेश्चन पेपर है अच्छे से सॉल्व हो गया है, अच्छे समझ में आ गया है। तो आपको क्या करना है, नई अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आगे आपको इस प्रकार की अपडेट्स मिलती रहे। Thank you very much, धन्यवाद।